जाए हिंद future credits, preparation किसी भी examination को अंजाम तक पहुँचाने का सबसे बहतरिन माध्यम होता है और अगर हम preparation सही direction में करें, सही guidance में करें तो definitely उसका फाइदा भी हमें होता है personal interview की ही अगर हम बात करें, तो आप जब personal interview के लिए बेठे होते हैं तो आप से IO सहाब different questions पूछते हैं, तो उन questions का एक sequence होता है जिसको comprehensive interview question IR कहा जाता है, जिसमें सबसे पहले round में आपके education से related सवाल पूछे जाते हैं second round में आपकी family से related questions पूछे जाते हैं और third round जो होता है वो आपके hobbies और interests के उपर depend करता है तो इससे पहले दो वीडियो मैंने और बनाए हैं, जिनमें मैंने overall information दिये कि आप से आपकी खुद की education से related क्या क्या questions पूछे जाएंगे second वीडियो में पूरा एक धम explain किया हुआ है कि आपकी family से related क्या बाते हैं उसके अंदर पूछी जाती है क्या आपको वहाँ पर question पूछे जाएंगे what will be the answer, क्या हो सकता है आज के इस वीडियो मैं बात करें CIQ3 की जो completely depend रहता है आपके hobbies और interests के उपर वो देखना चाहते हैं कि बंदा पढ़ाई के अलावा और family के time के अलावा जो और बचा हुआ time उसको किस तरह से spend करता है तो आईए पहले मैं आपको पूरा paragraph पढ़कर बता देता हूँ कि आयो साब आपसे एक धम पूरा फटा-फट speed में क्या पूछेंगे और क्या पूछने के पीछे उनका क्या-क्या मकसद होने वाला है तो देखिए बच्चों सबसे पहला कि डिरेक्टली जब वो start करेंगे तो ऐसे करेंगे आप बताईए कि आप अपना spare time कैसे spend करते हैं आप तीवी पर क्या देखना पसंद करते हैं अगर आपके घर पे इंटरनेट के सुविधा उपलब्द है आप इंटरनेट का कितने अच्छे से इस्तेमाल करते हैं आपके इंटरस्ट और आपके होबी क्या है sports and games में आपकी कितनी रूची है sports and games you have taken part in वो sports और games जिन में आपने participation किया है both in your daily routine and on a working day and on a holiday आपके routine के day पर आपके working day पर या फिर आपके holiday पर आप किस तरह से इन चीज़ों को follow करते हैं तो मेरे प्यारे बच्चों अगर आप CIQ1 देखा होगा और अगर देखेंगे तो आपको कुछ चीज़े या पर common मिलने वाली है पहली चीज़ कि sports और games से related बात वो आपसे पूछ चुके हैं CIQ1 के अंदर CIQ1 में जब उन्होंने आपसे आपके educational background के बारे में पूछा 10-12 के percentage पूछे हैं वहाँ पर वो आपसे आपके games, sports के बारे में पूछ चुके हैं साथ ही वह वहाँ पर आपसे आपके extracurricular activities के बारे में पूछ चुके हैं और वहाँ आप काफी कुछ हिंट वहाँ पर दे करके आए हो कि क्या खेलता हूँ कैसे खेलता हूँ अब यहाँ पर एक cross check कर रहे हैं आपसे कि आपने वहाँ बोला था उसको आप fulfill करने के लिए प्रयास क्या करते हो क्योंकि आपने वहाँ education के टाइम पर बोल दिया आप मैंने 10th में होकी में participate किया था और हमारी team state level पर जो है अपने school को represent किया था ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी team का representative था state level पर district level पर जो भी कुछ है चुकि किसी भी sports में आप तब तक अच्छे नहीं हो सकते हैं जब आप उसको आप घर पे परशू ना करें आप उसके लिए time ना निकालें तो यहां पर आपको वही सब बताना होता है कि आप sports और games में interest रखते हो तो घर पे कप खेलते हो कैसे खेलते हो sports और games में आपका interest है यह उसके साथ साथ आप टीवी पर क्या देखते हो साथ ही साथ आप internet पर क्या सर्फ करते हो तो एक यह जो paragraph जो आप से पूछा गया है आपको एक धम basic से एक धम वापस से आपको introspect करके इस पर जवाब तयार करना है कि भाई जो पूछा जा रहा है वो मेरी personality से related है या फिर नहीं है आपको कहीं भी fake करने की कोशिस करोगे पकड़े जाओगे और fake अगर आपने नहीं किया तो definitely वहीं मिलेगा जो आप चाहते हो तो इन सब में क्या जानना चाह रहा है वो जानना चाह रहा है कि how do you spend your spare time आपका spare time कैसे आप इस्तिमाल करते हो ऐसा दो नहीं है बस लेटे ही र time से आप follow कर रहे होंगे तो definitely उसमें आपको proficiency होगा तो what is the level of proficiency preference for team games or individual games and level of proficiency आप किस तरह के games खेलना पसंद करते हो आप team game खेलते हो individual game खेलते हो उन games के अंदर आपकी क्या proficiency है routine होने both normal days and holidays आप जो है आपके normal दिन में आपके और holidays में किस तरह से अपना time प्लान करते हो अपना day के से प्लान करते हो आपकी reading habits क्या है क्या आपको free time मिलता है तो आप newspaper पढ़ते हो क्या आपको newspaper पढ़ते हो तो उससे फिर आपको सारी geopolitics and all सारी information पता चल जी आती है आप newspaper के साथ do you prefer any book or any magazine to gain knowledge and last बच्चा TV programs and movies कौन से TV programs आप देखते हो कौन सी movies आप देखते हो जो हम देखते हैं अपनी life के अंदर जो कुछ हम चीज़ें follow करते हैं कहीं ने कहीं वो हमारी personality का reflection होता है आईना होता है तो बढ़िया आप इंदास prepare कीजिए do not hesitate do not be too much worried खुब preparation करती जाए सेलेक्शन तो हो नहीं है क्योंकि examination और SSB conduct ही आपके recommendation के लिए किये जा रहे हैं तो आई होप वीडियो आपको helpful रहा होगा यह वीडियो ने आपको मदद की होगी अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको like share subscribe करना ना भूले जै हिन जै भारत इंकलाब जिन्दाबाद भारत माता की जै